हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे इस नए यूट्यूब चैनल लेडीज स्पेशलिस्ट में हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और आने वाले वीडियो का लाभ उठाएं। मैं नीना त्रिवेश आज आपको गले की डिज़ाइन के बारे में बताने जा रही हूँ कि हमें गले की डिज़ाइन कैसे बनानी है। वो आप कहीं पे भी बना सकते हैं, कुर्ते में, ब्लाउज़ के पीछे, कहीं पर भी, और बड़ी आसानी से बनती है। सबसे पहले मैंने वक्रम लिया है। वक्रम को डबल फोल्ड करने के बाद में उसमें इच्छा अनुसार डिज़ाइन कर लिया है। आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। जैसे मेरा डिज़ाइन देख लीजिए, मैंने इसकी चौड़ाई जो है 3 इंच ली है। ये डिज़ाइन मैंने ड्रॉ की है इस पर, उसे मैंने काट लिया है। ये इस तरह से मैंने वक्रम काट लिए, बीच वाला हिस्सा हमारे काम का नहीं है। अब ये डिज़ाइन मैंने वक्रम से काट ली है। अब इसे कैसे बनाना है ये जानने के लिए हमारा वीडियो पूरा देखिए। जिस कपड़े पे हमें गला बनाना है उस कपड़े पे इस वक्रम वाले गले को रख के अटैच कर देना है। दोस्तों, पहले इसकी चौड़ाई हमें नाप लेनी है। जिस चौड़ाई में हमने इसे काटा है उस चौड़ाई के बराबर इसको रख के अटैच कर देना है। मैंने इसे 3 जगहों से अटैच करूंगी। मैं इसको एक बीचों बीच लगाकर इसे अटैच कर दूंगी कपड़े पे। अब इस गले के अलावा थोड़ा सा कपड़ा रखकर आधा इंच कपड़ा रखने के अलावा बाकी कपड़ा हटा देंगे, काट देंगे उसको। आधा आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखकर बाकी वाला काट दिया मैंने। अब मैं इसको सिलाई लगाऊंगी। सिलाई कहाँ लगानी है देखिए आप ध्यान से, बिल्कुल कॉर्नर कॉर्नर पर सिलाई लगानी है जहाँ पर हमें मशीन चल रही है, आप देख रहे हैं। एकदम कोने कोने पे इसको इस कपड़े पे अटैच कर देना है इस वक्रम को। ये हमने बिल्कुल पास पास में सिलाई लगाई है।
ये हमने इस पे सिलाई लगा दी है। अब हम इसे पिन्ने वगैरह अलग कर देंगे इस पे से। अब ये जो आधा इंच कपड़ा रखा है उस आधे इंच कपड़े को इस पे फोल्ड कर देंगे, उलट देंगे उसे। ये इस तरह से हमने चारों तरफ से इसे फोल्ड करना शुरू किया है। ये इस तरह से हमने वक्रम को कपड़े पे अटैच कर दिया है, बिल्कुल चारों तरफ से उलट दिया है। अब उसके बाद इसे आधा करने के लिए बीचों बीच एक कट का निशान लगाएंगे। ये कट कर लिया हमने। अब इसे पूरे पे आधा आधा करने के लिए एक निशान लगा देंगे ताकि हमें पता चलता रहे बीच कहाँ है। ये हमारा आधा हो गया है। इसी तरह ये जिस कपड़े पे बनाना है, जैसे मैंने ये कुर्ते पे बनाया है, कुर्ते पे भी इसी तरह से एक निशान कर लेंगे, बीचों बीच का एक निशान कर लेंगे, क्योंकि उस पर गला काटा हुआ नहीं है, हमने काटा नहीं है उसे। आधे में निशान कर देंगे। अब जो हमने गला बनाया है उसका आधा इस आधे पर रखकर एक सिलाई लगा देंगे। देखते रहेंगे कि बीचों बीच आ रहा है या नहीं। ये यहाँ तक अटैच करने के बाद अब हम इसे पास में सिलाई, अब ये जो सिलाई है फ्रेंड्स, ये बिल्कुल उस वक्रम के पास में लगानी है, वक्रम के ऊपर नहीं लगानी है। बिल्कुल जस्ट जहाँ गला है उसके जस्ट पास पास में कपड़े पे लगानी है। अगर आपने ये वक्रम पे लगा दी तो वो फोल्ड नहीं होगा।
ये इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। अब इस गले को अंदर से कपड़ा रखे बाकी वाला गला काट देंगे। ये इस तरह से बीच में से गला हटा देंगे हम। ये इस तरह से हटाने के बाद अब जहाँ जहाँ कोने हैं उस कोनों पे कट लगा देंगे। एक तीन कोने बने हैं इसमें, तो तीनों तरफ कट लगे। इसको फोल्ड कर लेंगे फ्रेंड्स। फोल्ड करने के बाद ये जम जाए उसके लिए हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। बिल्कुल कॉर्नर में एक सिलाई लगा देंगे। ये इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। आप चाहें तो इसके पीछे के साइड तुरपाई कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर डिज़ाइन बनाने के लिए यहाँ पर और सिलाई लगाई है। मैंने यहाँ पर 3 सिलाई पास पास में लगाकर इसे डिज़ाइन का रूप दे दिया है। तो फ्रेंड्स, आपको अगर हमारा ये वीडियो पसंद आए तो हमें ज़रूर लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हमारे वीडियो पर बने रहने के लिए धन्यवाद।